Guys, welcome to my channel Rainbow Rajasthan. मैं हूं Amrita और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं ये वाला makeup look जो कि मैंने अभी कर रखा है। सिंपल है, no makeup makeup look है और आपको ये ऑफिस के लिए परफेक्ट है। सवेरे आपको जल्दी जाना होता है, जल्दी जल्दी सारा काम निपटाना होता है, फिर आपको तैयार होना होता है, तो उस टाइम पे आप अपने स्किन की केयर बिल्कुल नहीं कर पाते हैं। तो आप ये वाला लुक ट्राई करके फटाफट से अपने स्किन को आप थोड़ा ब्यूटीफुल दिखा सकते हैं।
थोड़ा सा।
तो चलिए सबसे पहले अपन ये कैसे करना है वो देख लेते हैं। बहुत ही सिंपल है, आपको अच्छे से समझ में आएगा, तो चल के देख लेते हैं। तो मैं यहाँ सबसे पहले अपनी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज़र कर लूँगी। तो ये मैं मॉइस्चराइज़र लगा ली हूँ, ये मैंने नोज़ पिन रिमूव कर ली और फटाफट मैं मॉइस्चराइज़र लगा ले रही हूँ। आपकी स्किन को प्रिपेयर करना है makeup के लिए, तो सबसे पहले आपको मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ज़रूरी है। आप इसको बिल्कुल स्किप ना करें। अब मैं as a primer aloe vera gel use करती हूँ रोज़ के लिए, तो मैं यहाँ पे एलोवेरा जेल ले लेती हूँ, इसे मैं फटाफट लगा ले रही हूँ क्योंकि ये आपकी स्किन में ऑब्जर्व होने के लिए थोड़ा सा टाइम लेती है। तो आप अच्छे से मसाज करके आपकी स्किन में अच्छे से ऑब्जर्व कर दे। अब यहाँ पे मैं फाउंडेशन ले रही हूँ, बीबी क्रीम मेरे पास अवेलेबल नहीं है फ़िलहाल, तो मैं यही ले ले रही हूँ। इसको मैं डॉट डॉट करके पूरे फेस पे लगा लूँगी। तो मैंने ज़्यादा इसलिए लगाया है क्योंकि वहाँ पे मुझे थोड़ा थोड़ा काले धब्बे जैसे है, तो मैं उसके लिए लगा ले रही हूँ। तो फटाफट लगा लेते हैं। अब मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको मैं ब्लेंड कर लूँगी अच्छे से। तो जब तक ब्लेंड ना हो तब तक डैप डैप करके आपको ब्लेंड करना है अच्छे से। तो आप फिंगर से कंफर्टेबल है तो आप फिंगर से भी कर सकते हैं, बट ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड होता है। तो ये यहाँ मैं कर ले रही हूँ। तो फर्स्ट इसको ब्लेंड करने के बाद जो आपका ब्यूटी ब्लेंडर पे आ जाता है वो आप गर्दन पे लगा लें। तो मैं हमेशा ऐसा ही करती हूँ, वेस्ट प्रोडक्ट नहीं जाता है, थोड़ा सा गर्दन पे लगा लेती हूँ। अब मैं क्लोसिम का काजल ले रही हूँ, इसको मैं आँखों में लगाने के लिए आंखें बंद कर लेती हूँ, तो अपर लोअर दोनों पे ही लग जाएगा आपका और बहुत अच्छे से लगेगा। तो मैं ये लगा ले रही हूँ फटाफट, दोनों आँखों में मैंने लगा लिया है। अब मैं लगा लूँगी थोड़ी सी आईलाइनर। आईलाइनर आपको ज़्यादा विंग जैसे नहीं बनाना है, पतली सी लाइन बनानी है, तो मैं यहाँ पतली सी। अब मैं अपने आईब्रो को फिल करने के लिए पेंसिल ले ले रही हूँ और थोड़े से आईब्रो फिल कर ले रही हूँ। आईब्रो ब्लैक ब्लैक होती है तो अच्छी लगती है, तो मैं थोड़ा सा आईब्रो फिल कर लेती हूँ। तो ये यहाँ मैंने आईब्रो फिल कर लिया है।
अब मैं होठों पे सबसे पहले लाइनर लगा लूँगी। सबसे पहले लाइनर लगाने का कारण ये है कि ये मुझे लिपस्टिक के साथ ही मिक्स करनी है, तो मैं ये अपने सिर्फ लिप्स का एक शेप बना रही हूँ, इसलिए मैं पहले ये यूज़ करती हूँ। तो उसके बाद ये लाइट शेड का मैं लिपस्टिक ले रही हूँ, जो कि ऑफिस गोइंग लेडीज़ के लिए, girls के लिए एकदम परफेक्ट है। तो मैं ये लाइट शेड का ले रही हूँ, इसको मैं अच्छे से लगा लूँगी। तो ये मेरी जो लिप लाइनर लगाई थी वो इसी में मिक्स कर लूँगी मैं, क्योंकि मुझे अलग से नहीं रखनी है। तो इसको लगा लें। ये हमारा makeup हो गया है डन। अब बालों के लिए मैं क्या करती हूँ, मैं बालों में कोम नहीं करती हूँ, तो मैं बालों को ऐसे ही खोल लूँगी पहले और अच्छे से बालों को एक साथ करके मैं पॉनीटेल बना लूँगी। तो मैं ऊपर की तरफ एक पॉनीटेल बना लूँगी, जो कि मैं रोज़ ही हमेशा ही ऐसे ही बनाती हूँ लगभग। तो इसको मैं बना लूँगी। अब मैं बालों में थोड़े से लूज़ कर दूँगी ताकि पफ जैसा शेप आए, और थोड़े से फ्लिक्स निकाल लूँगी जो कि मेरे पास नहीं है। अब मैं यहाँ अपनी वॉच पहन लेती हूँ फटाफट। ये मैंने वॉच पहन ली। अब मेरा चश्मा, जो कि मैं ऑफिस जाते वक्त ही लगाती हूँ, रोज़ नहीं लगाती, तो ये मैंने लगा लिया। कितना सिंपल है और कितना इंस्टेंट हो जाता है, फटाफट से हो जाता है। आपको अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और आगे वीडियो के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you.